अस्सलाम वालेकुम आज हम बनाएँगे Bread Pudding. बहुत ही आसान तरीके से, बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही जायकेदार ये Bread Pudding हमारी बनकर तैयार होगी। खाकर आपको मज़ा आ जाएगा। बनाने का तरीका भी बहुत आसान है, बस कुछ स्पेशल टिप्स एंड ट्रिक्स हैं, उनको फॉलो कर लीजिएगा। बहुत मज़ेदार पुडिंग बनेगी आपकी। कैरमल Bread Pudding बनाने के लिए चलिए सबसे पहले कैरमल तैयार कर लेते हैं। वन बाय फोर कप चीनी लेंगे, एक पैन के अंदर इसको डाल देंगे, दो चम्मच इसमें पानी डाल देंगे। चीनी को क्रिस्टलाइजेशन से बचाने के लिए दो बूंद डाल देंगे नींबू का रस। ये एक टिप है, आप कभी भी कैरमल बनाएँ तो उसमें नींबू का रस डाल दें, आपकी चीनी कभी भी क्रिस्टलाइज नहीं होगी। अब इसको मीडियम फ्लेम पर हम पकाएँगे। हमें जब तक पकाना है जब तक इसका एक प्यारा सा कैरमल जैसा कलर नहीं आ जाता है, तो मीडियम फ्लेम पर आपको पकाना है और लगातार चम्मच को चलाना है। आप देखेंगे धीरे धीरे जो चीनी है ना, ये हल्की सी गोल्डन होना शुरू हो जाएगी। तकरीबन तीन मिनट लगेंगे इस तरह का गोल्डन कलर आने में। इस टाइम पर आपको गैस की फ्लेम को धीमा कर देना है, क्योंकि ये जो गोल्डन कलर है ना एकदम से बहुत डार्क हो जाता है और अगर कैरमल ज़्यादा डार्क हो जाता है तो फिर वो कड़वा हो जाता है। तो लगातार चम्मच चलाते हुए धीमी आंच पर मैं इसको एकदम परफेक्ट कैरमल का कलर आने तक पका रही हूँ। आपको कैरमल इतनी देर बस पकाना है कि ये कड़वा ना हो, एक अच्छा सा गोल्डन सा कलर आ जाए, गोल्डन ब्राउनिश सा। डार्क ब्राउन नहीं होना चाहिए, अगर डार्क ब्राउन हो जाएगा तो फिर ये कड़वा हो जाएगा। अब मैंने इसको एक mould में ट्रांसफ़र कर लिया है जिसमें कि मुझे पुडिंग सेट करनी है और इसको स्प्रेड कर लेंगे, चारों तरफ अच्छे से फैला लेंगे। तो ये हमारी पहली प्रिपरेशन हो गई है, हमारा mould कैरेमल के साथ सेट हो गया है। इसको रख देते हैं साइड में जिससे कि कैरेमल अच्छे से सेट हो जाएगा। अब हम कर लेते हैं दूसरी तैयारी। पैन ले लेंगे जिसके अंदर हमें दो कप दूध डालना है। दूध आप कच्चा या फिर पक्का, जो भी आपके पास अवेलेबल है यूज़ कर सकते हैं। पाँच सौ एम एल दूध डाला है मैंने। वन बाय फोर कप डाल देंगे इसमें चीनी और इसको मिला देंगे अच्छी तरह से। अब इसको हम पाँच मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर पकाएँगे। हमें यहाँ पर दूध का एक चौथाई हिस्सा रिड्यूस करना है और तीन चौथाई हिस्सा यहीं पर रहना चाहिए। तो बस मैंने मीडियम फ्लेम पर चलाते हुए इसको पाँच मिनट पकाया है और दूध रिड्यूस हो चुका है। अब हमें इसको गैस के ऊपर से उतार लेना है। अभी दूध गर्म ही है, हम इसमें डाल देते हैं butter. तो दो tbsp मैं इसमें butter डाल रही हूँ। अगर आप butter यूज़ नहीं करना चाहते तो फिर देसी घी डाल सकते हैं। आधा टीस्पून डाल देंगे vanilla essence. Vanilla essence नहीं है तो कोई भी एसेंस जो आप पसंद करते हैं वो डाल सकते हैं, या फिर आप छोटी इलायची का पाउडर भी डाल सकते हैं। अब हम डाल देंगे इसमें तीन ब्रेड के स्लाइसेस। ब्रेड के स्लाइसेस के सिंपली किनारे काट लीजिएगा और रफली इस तरह से तोड़कर आपको दूध में डाल देना है। अब खूब अच्छे से इसमें इसको मिक्स कर देना है। और अब हम इसको रख देते हैं पंखे के नीचे या फिर फ्रिज में भी आप रख सकते हैं। इसको हमें रूम टेम्परेचर पर लाना है। जब तक ये रूम टेम्परेचर पर नहीं आ जाएगा हम इसका इस्तेमाल नहीं करेंगे, तो ठंडा होने के लिए रख देते हैं। इधर हम ले लेंगे एक बोल और इसमें तोड़ेंगे दो अंडे।
बेसिकली हमें चार अंडे चाहिए हैं, लेकिन चार जर्दियाँ चाहिए हैं और दो की सफ़ेदियाँ चाहिए हैं। तो दो अंडे एक बोल में तोड़ लेती हूँ मैं और दो अंडे दूसरे बोल में तोड़कर इसमें से जो ये जर्दी है ना, इसको मैं निकाल लूँगी। तो जर्दी को निकाल कर हम जो हमने दूसरे बोल में दो अंडे रखे ना, इसमें डाल देंगे। तो टोटल चार जर्दी और दो सफ़ेदी हम यूज़ करेंगे। वैसे आप दो अंडों में भी ये बना सकते हैं अच्छा बन जाता है, लेकिन जब हम इसमें चार जर्दियों का इस्तेमाल करते हैं ना तो जो इसका टेस्ट है ना, नेक्स्ट लेवल पर जाता है। लेकिन अगर आप नहीं डालना चाहते तो सिंपल दो अंडों का इस्तेमाल करके भी आप ये बेहतरीन पुडिंग बना सकते हैं। अब इसको मैं अच्छे से मिक्स कर दूँगी, फेंट लूँगी। और अब हम ले लेंगे एक मिक्सी का जार और उसमें जो हमने अंडे फेंटे हैं ना जर्दी के साथ, ये हम इसमें डाल देंगे। और साथ में ये जो दूध और ब्रेड का मिक्सचर है, ये भी रूम टेम्परेचर पर आ चुका है तो ये भी हमें इसमें डाल देना है और इसको एकदम स्मूथली पीस लेंगे, एकदम फाइन पीसना है हमें इसको। तो इस तरह से एकदम फाइन पुडिंग का मिक्सचर बनकर तैयार है। अब जो हमने कैरेमल सेट किया था जिस mould में, वो ले लेंगे और इसके ऊपर एक छन्नी रख देंगे। और ये जो मिक्सचर हमने तैयार किया है, इसको हम छान कर इसमें डाल देंगे। ऐसा करने से जो आपकी पुडिंग होगी ना, एकदम स्मूथ बनेगी, बहुत ही परफेक्ट पुडिंग बनती है। अब हमें इसको ढक देना है, या तो आप एक प्लेट वगैरह से भी इसको ढक सकते हैं, या फिर इस तरह से फॉयल पेपर से इसको ढक देंगे। और हल्के हल्के से इसमें होल्स कर देंगे, जिससे कि स्टीम अच्छे से अंदर तक चली जाए। वैसे अगर होल नहीं भी करेंगे तब भी कोई मसला नहीं है। और बस अब हमारा ये mould तैयार है स्टीम करने के लिए। तो एक पैन ले लेंगे और इसमें हम पानी को उबलने के लिए रख देते हैं। पैन आपको ऐसा लेना है कि आपका जो mould है ना, जब आप इसके अंदर रखें तो वो mould जब आप इसके ऊपर लिड रखें तो एकदम अच्छे से कवर हो जाए, यानी कि जो भाप है ना वो बाहर नहीं निकलनी चाहिए। अब यहाँ पर पानी में उबाल आने का वेट कर लेते हैं। इसी बीच मैंने एक स्टैंड भी रख दिया इसके ऊपर। पानी बॉइलिंग हॉट है, लेकिन इसमें बहुत ज़्यादा बबल्स नहीं आने चाहिए। इस टाइम पर गैस की फ्लेम को हम धीमा कर देंगे और इसके सेंटर में mould रख देंगे। और अब हम इसको ढक देंगे और धीमी आंच पर हम इसको 45 से 50 मिनट के लिए स्टीम करेंगे। पानी आपको इतना लेना है कि जो आपका mould है ना, आधा इसमें डूबा हुआ होना चाहिए। तो बस अब हम इसको छेड़ेंगे नहीं, ऐसे ही छोड़ देंगे 45 से 50 मिनट के लिए। उसके बाद हम इसको चेक करेंगे। तो यहाँ पर तकरीबन 50 मिनट हो गए इसको स्टीम होते हुए। तो अब हम इसको खोलेंगे और एक बार इसको नाइफ़ से चेक कर लेंगे। इससे हमें पता चल जाएगा कि हमारी जो पुडिंग है अच्छे से सेट हुई है या नहीं। तो नाइफ़ जो है एकदम क्लीन निकल कर आ रहा है तो इसका मतलब है कि पुडिंग हमारी अच्छे से सेट हो चुकी है। तो ये फॉयल हम हटा देते हैं और एक बार फिर से मैं आपको चेक करके दिखाती हूँ। ये देखिए एकदम क्लीन हमारा नाइफ़ निकल कर आ रहा है। तो चलिए अब इस mould को हम बाहर निकाल लेते हैं और इसको हम पहले रूम टेम्परेचर पर ठंडा करेंगे। उसके बाद हम इसको दो घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे। जब ये पुडिंग एकदम चिल्ड हो जाएगी, बिल्कुल ठंडी हो जाएगी, उसके बाद हम इसको डीमोल्ड करेंगे।
तो यहाँ पर हमारी पुडिंग एकदम अच्छे से सेट हो गई है। दो घंटे के लिए मैंने इसको फ्रिज में भी रख दिया था, एकदम चिल्ड है ये। तो अब हम इसको डीमोल्ड कर लेंगे एक नाइफ़ की मदद से या फिर स्क्रेपर की मदद से। इस तरह से इसके किनारों को हम थोड़ा सा छुड़ा लेंगे और अब इसके ऊपर एक प्लेट रखेंगे और इसको इस तरह से पलट देंगे। हल्का सा टैप करेंगे, बस बहुत आसानी से ये डीमोल्ड हो जाएगी। और ये लीजिए, बहुत ही आला हमारी Bread Pudding बनकर तैयार है। बहुत ही ज़बरदस्त ये पुडिंग बनकर तैयार होती है और बस थोड़ा सा केयरफुल होकर आप इसको जब बनाते हैं ना, जैसे कि कैरमल वगैरह को आप थोड़ा सा एहतियात से बनाएं तो इतनी परफेक्ट पुडिंग बनती है कि कि आपने कभी बाहर रेस्टोरेंट वगैरह में इतनी शानदार पुडिंग खाई होगी। अच्छा, ये एक दो जो आपको स्पॉट्स दिख रहे होंगे पुडिंग के ऊपर, इसका एक रीज़न है जो कि अगर आप फॉलो करेंगे तो ये स्पॉट्स भी नहीं आएंगे आपकी पुडिंग में। उसके लिए क्या करना है आपको, जब आप इसको स्टीम होने के लिए रखें ना तो पानी एकदम बॉइलिंग हॉट तो हो लेकिन उसमें बबल्स नहीं आ रहे हों, वो एकदम शांत होना चाहिए। तो फिर आप उसको स्टीम होने के लिए ढक कर रख दें तो ये धीरे धीरे जब सेट होती है तो बबल्स नहीं बनते हैं। मेरे में क्या हुआ था, मैंने जब इसको स्टीम होने के लिए रखा तो शायद दस सेकंड के लिए मेरी गैस की फ्लेम हाई रह गई थी और उसमें थोड़े से बबल्स आ गए थे, आ, मतलब पानी में बबल्स आ गए थे, जिसकी वजह से आपको दो तीन स्पॉट्स दिख रहे होंगे। लेकिन इससे टेस्ट में कुछ फ़र्क नहीं आएगा। हाँ, आपको एकदम परफेक्ट लुक ज़रूर मिलेगा अगर आप इस स्टेप को फॉलो कर लेंगे। गैस की फ्लेम को आपको लो रखना है, पानी बॉइलिंग हॉट होना चाहिए लेकिन बबल्स नहीं होने चाहिए। और एक टिप और है, जब आप कैरमल बनाएं तो कैरमल आपका गोल्डन ब्राउन होना चाहिए, डार्क ब्राउन नहीं होना चाहिए। अगर कैरमल आपने डार्क ब्राउन कर लिया तो फिर जो आपकी पुडिंग है वो कड़वी हो जाएगी। तो बस बहुत एहतियात से जब आपका गोल्डन कलर होने लगे शक्कर का तो आपको गैस की फ्लेम को लो करके इसको कैरमलाइज्ड करना है, हाई फ्लेम पर कैरमलाइज्ड मत कीजिएगा। टेस्ट इस पुडिंग का इतना मज़े का था कि बस जिसने भी खाया वो खाते ही रह गए, मतलब इरेजिस्टेबल हो जाती है ये, इतनी टेस्टी लगती है। तो ट्राई करिए आप ये रेसिपी और मुझको बताइए आपकी Bread Pudding कैसी बनी।